हेलो दोस्तों, आज हम यहाँ पर एक और शेयर से रिलेटेड बातें करने वाले, एक स्मॉल कैप शेयर से रिलेटेड बातें करने वाले जिसका नाम है Edelweiss Financial Service Limited. जानेंगे इसके फंडामेंटल्स, कंपनी के बारे में जानेंगे, चार्ट से रिलेटेड बातें करेंगे कि चार्ट यहाँ पर क्या कह रहा है। बट उस सबसे पहले आपसे रिक्वेस्ट कराएगी हमेशा की तरह कि आप हमारे channel I am small cap investor channel को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करें। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करो, चीज़ों को सीखने पे फोकस करें। और सीखने के लिए क्या करना है, हमेशा की तरह आपको वीडियो जाके देखनी है, जितनी हो सके उतनी जाकर आप वीडियो कवर करें, आपको बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर समझ में आएगी। बट स्टिल दस मिनट में बहुत सारी चीज़ें नहीं बताई जा सकती, बट कोशिश रहती है। बट दस मिनट से पूरी की पूरी आप जानना चाहते हो, टेक्निकल आप जानना चाहते हो कि किस तरीके क्यों शेयर भागते हैं, शेयर क्यों गिरते हैं, वो सब चीज़ का फंडा जानना चाहते हो ना, तो बेसिक्स टू एडवांस हमारा एक कोर्स है जहाँ पर टेक्निकल रिसर्च, फंडामेंटल कब लेना चाहिए, कब बेचना चाहिए, क्यों शेयर भागते हैं, क्यों शेयर गिरते हैं, वो सब चीज़, कौन से शेयर लेना चाहिए, वो भी तो एक मेन क्वेरी है, वो सब चीज़ आपको यहाँ पर पता चलती हुई नजर आएगी। पच्चीस हजार रुपये का कोर्स है, थ्री मंथ्स की हैंड होल्डिंग है, strategy use in stock market है, ऑनलाइन नोट्स, ये सब चीज़ आपको मिलता हुए नजर आएंगे। और एक बार कोर्स कंप्लीट किया तो केवल कंडीशन ये है कि एक से डेढ़ साल मेहनत करिएगा और आप जितनी मेहनत करेंगे उतना पैसा आप बनाते हुए नजर आएंगे। Double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, दोनों नंबरों को सेव कर लीजिए। बेस, बेसिक्स टू एडवांस यहाँ पर हमारा कोर्स है, इस कोर्स को कर लीजिए। साथ में अगर किसी को काम करना है, पोर्टफोलियो साइज बड़ा है, तो इन्हीं नंबरों पे कांटेक्ट करके आप हमसे काम भी, हमारे साथ काम भी कर सकते हो और अच्छा खासा उसका फायदा भी उठा सकते हो। तो Edelweiss Financial Service Limited की अगर हम बात करें, कंपनी करती क्या है, वो सब चीज़ हम यहाँ पर जानेंगे। तो देखिए 1995 में ये Edelweiss Financial Service Limited provides international banking and advisory service and holding company activities. तो यहाँ पर जो कंपनी है Edelweiss Financial Service, वो यहाँ पर investment banking, advisory service और स्टॉक मार्केट में जो फाइनेंशियल सर्विसेज होती है वो यहाँ पर प्रोवाइड करती हुई नजर आती है। इनकी वेबसाइट पे आप जाओगे ना, आपको पूरा एक आइडिया लगाएगा कि एसेट मैनेजमेंट है ना, क्रेडिट, इंश्योरेंस, एसेट रिकंस्ट्रक्शन, ये सब चीज़ यहाँ पर आपको बताते हुए ये नजर आते हैं। ये सारे का सारा इनका बिजनेस मॉडल है, ठीक है ना, जो कि आप यहाँ पर जाके एक बार देख सकते हैं, जहाँ पर mutual fund, alternative asset advisory है ना, ये life insurance, general insurance, asset resolution, home loan, SME and business loan, ये सब देते हुए नजर आते हैं। छोटी कंपनी है, छह हजार पाँच सौ छियानवे करोड़ रुपए की कंपनी है। तो जब छोटी कंपनी की बात की जाए तो याद रखिए, जब शेयर भागेगा तो इसी तरह भागेगा कि तैंतीस रुपए वाला शेयर अस्सी हो गया, बट जब गिरेगा तो आपको ये भी देखना पड़ेगा कि यहाँ पर वॉलेटिलिटी रहती है कि एक सौ नब्बे रुपये वाला शेयर है ना दस बीस तीस रुपए तक भी आ सकता है। तो ये छोटी कंपनी का आ, साथ इशू रहता है। तो कहने का मतलब क्या है, कहने का मतलब ये है कि सही टाइम पे लेके सही टाइम पे बेचना, यही एक आर्ट है और उसी को आपको यहाँ पर करना है।
जो हम यहाँ पर अपने कोर्स में सिखाते हैं, आप जाके एनरोल कर सकते हैं, नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। पी की बात करें तो 16 का पी है, इंडस्ट्री का पी 20 का है, तो सस्ता नजर आ रहा है, बट स्टिल पी के बेस पे काम नहीं करते, मैं हमेशा कहता हूँ। आर ओ सी आर ओ ई की बात करें तो यहाँ पर कुछ खास आर ओ सी आर ओ ई यहाँ पर दिखाई नहीं देता। सेल्स ग्रोथ अच्छी खासी है, ठीक है, थर्टी परसेंट के आसपास की सेल्स ग्रोथ होती हुई नजर आई है, है ना। जी पी एम अगर हम लास्ट क्वार्टर का देखें तो अच्छा खासा है। और यहाँ पर हम देखें तो डेट 4.6 है, तो इसे हमें कंसीडर नहीं करना है। क्यों नहीं करना है? क्योंकि कंपनी का जो बिजनेस है ना वो क्या लोन से रिलेटेड है, तो इसलिए हमें इसे कंसीडर नहीं करना है। 87 का हाई लगाया था, 69 पे ये शेयर चल रहा है, एक रुपए की फेस वैल्यू है, ठीक है, और डिविडेंड भी कंपनी देती हुई नजर आती है। बुक वैल्यू से थोड़ा सा ऊपर यहाँ पर चलता हुआ नजर आ रहा है। और चीजें जानेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे सेल्स, तो कंपनी की जो सेल्स है, ठीक है ना, लगभग लगभग या तो गिरती हुई या फिर कभी कभी ऊपर आ जाती है, कभी गिरती हुई नजर आती है। बट यहाँ पर आप देखोगे तो आपको समझ में आएगा ईयरली और क्वार्टरली दोनों बेसिस पे यहाँ पर सेल्स बढ़ती हुई नजर आई है। साथ में यहाँ पर मार्जिन भी देखोगे ना, कंपनी के मार्जिन लगभग फ्लैट आते हुए दिखाई दिए हैं, ठीक है, ईयरली बेस पर। और कंपनी का जो प्रॉफिट है ना वो यहाँ पर बढ़ता हुआ दिखाई दिया है, ठीक है, जो एक ही एक पॉजिटिव फिगर यहाँ पर दिखाई देता है। कंपनी के लगभग एक सौ वन फिफ्टी टू करोड़ रुपए का यहाँ पर नेट प्रॉफिट, कंपनी का ईपीएस भी बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। और आने वाले, आ, आने वाले टाइम में भी कंपनी हो सकता है कि अच्छा यहाँ पर परफॉर्म करके दिखा दे। As well as yearly base पे हम बात करें तो ईयरली बेस पे कंपनी का परफॉर्मेंस देखेंगे तो लगभग 1600 करोड़ से आठ सौ, आठ हज़ार करोड़ के आसपास, नौ हज़ार और दस हज़ार करोड़ के आसपास कंपनी यहाँ पर आती हुई दिखाई दे रही है। नेट प्रॉफिट की बात करें, कंपनी यहाँ पर देखिए अच्छा खासा प्रॉफिट भी हमेशा जनरेट करती हुई नजर आ रही है। रिजर्व्स की बात करें, रिजर्व्स कंपनी के पास चार हजार करोड़ रुपए के आसपास है, ठीक है। बोरोइंग कंपनी की बढ़ती हुई नजर आ रही है। इन्वेस्टमेंट है कंपनी के बारह हजार करोड़ का। कैश की बात करें तो कैश भी सैंतीस सौ करोड़ के आसपास है। और यहाँ पर आप देखोगे तो कंपनी यहाँ पर डिविडेंड भी देती हुई नजर आ रही है। 2023 में ही दो बार डिविडेंड दे दिया, 2022 में दो बार डिविडेंड दिया, ठीक है। मर्जर से रिलेटेड आप यहाँ पर देख सकते हैं, डी मर्जर हुआ इनका निवोना वेल्थ मैनेजमेंट के साथ, है ना। बाईबैक की बात करें तो 2014 में बाईबैक भी हुआ था, बोनस भी 2010 में दिया है, स्प्लिट भी दिया है। तो ये सब चीज़ें कंपनी यहाँ पर देती हुई नजर आती है। बात करें और चीज़ों की तो यहाँ पर प्रमोटर्स की होल्डिंग की बात करें तो लगभग 432.75 एज इट इज बने हुए हैं, ठीक है, जो कि अच्छी बात है। एफ I की बात करें, एफ I यहाँ पर आप देख सकते हैं एज इट इज बने हुए थर्टी परसेंट के आसपास, थोड़ी सी हिस्सेदारी कम हुई है बट कोई ज़्यादा मेजर इफेक्ट नहीं आया है। डी I S की बात करें, डी I S भी एज इट इज यहाँ पर टू परसेंट की होल्डिंग रखे हुए है। पब्लिक की बात करें तो पब्लिक के पास थोड़ी सी होल्डिंग यहाँ पर फ्लैट कह सकते हो या कह सकते हो थोड़ी सी बढ़ती हुई नजर आई है, जो कि कंसर्न वाली बात बिल्कुल भी नहीं है। अदर्स में भी देखोगे इनके ईसॉप में यहाँ पर लगभग 4.76% के शेयर है। यहाँ पर और चीज़ें अगर हम यहाँ पर देखते हैं तो आपको समझ में आएगा दिसंबर में कुछ कंपनी के से रिलेटेड पर्सन ही है, उन्होंने यहाँ पर ऊपर के भाव पे शेयर को बेचा था, जिस वजह से शेयर में एक गिरावट भी आती हुई दिखाई दी थी। यहाँ पर देखिए 15 मार्च को 2024 मतलब लास्ट महीने में, ठीक है, 15 तारीख को लगभग एक लाख सत्तानवे हजार, एक करोड़ सत्तानवे लाख शेयर यहाँ पर 2.10% की होल्डिंग। फैम में देखेंगे T I A A craft investment management and others, इन्होंने 27 लाख लाख शेयर लगभग खरीदते हुए नजर आए हैं, ठीक है। पाबरी ने कुछ शेयर यहाँ पर बेचते हुए नजर आए हैं, ठीक है, फेब 2024 में। तो कुछ बेचे गए हैं और कुछ अच्छी खासी क्वांटिटी खरीदी गई है। इस चीज़ की तरफ आप यहाँ पर ध्यान दे सकते हैं। तो ये क्या है, ये पॉजिटिव फिगर यहाँ पर दिखाई देता है। अब बात करते हैं कंपनी के यहाँ पर चार्ट से रिलेटेड, पर उससे पहले हमेशा की तरह आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप हमारे channel invest forever sorry IAMSMALLCAPINVESTOR को SUBSCRIBE, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करें। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, चीज़ों को ध्यान से सीखना है और सीखने के लिए मैं हमेशा कहता हूँ कि वीडियोस को जाके लास्ट तक देखते रहे, समझते रहे, आपको समझ में आएगी चीज़ें। बाकी COURSE है, COURSE कर सकते हो, साथ में काम कर सकते हो, इन नंबरों पे नोट कर सकते हो, ठीक है, आपको चीज़ें समझ में आएगी। अब बात करते हैं Edelweiss Financial Services की। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं शेयर में अच्छी खासी तेजी यहाँ पर दिखाई है, ठीक है, अच्छा खासा शेयर यहाँ पर भागता हुआ दिखाई दिया है। एक टॉप बनाने के बाद, ठीक है, शेयर यहाँ पर गिरता हुआ नजर आ रहा है और यहाँ से बाउंस बैक दिखाई देता हुआ दिखाई दे रहा है। और जब यहाँ पर गिरावट हुई है ना, तो इस COURSE में जब यहाँ पर बात करता हूँ प्राइस वॉल्यूम एक्शन की, तो वो चीज़ें मुझे यहाँ पर इस पर्टिकुलर शेयर में दिखाई देती हैं। इस गिरावट में कोई जान नहीं थी, ठीक है ना, इस गिरावट में कोई जान नहीं थी। इस चीज़ को आपको क्या करना है, ध्यान में रखना है। तो बेचा कम गया है, खरीदा ज़्यादा गया है, इस चीज़ को थोड़ा सा ध्यान में रखिए। और पॉजिटिव एक्शन भी मैं बता चुका हूँ। बाकी यहाँ पर आप देखेंगे ना, तो देखिए मैं हमेशा स्टेजेस पढ़ाता हूँ। जब हमारे यहाँ पर इस COURSE में जब आते हो ना, तो स्टेज one three one two three four क्या होती है वो यहाँ पर पढ़ाता हूँ। तो इसमें ही अगर मैं उसकी बात करूँ तो देखिए stage four three sorry stage two three और उसके बाद स्टेज फोर और स्टेज वन के बाद ना ये चीज़ें निकलती हुई नजर आ रही है। मुझे लगता है इस एरिया में थोड़ा सा कंसोलिडेशन हो सकता है और जैसे ही ये पर्टिकुलर लेवल को यहाँ पर क्रॉस करेगा ना, जो कि मैंने यहाँ पर लगा के रख रखा है, और यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने अलर्ट भी लगा के रख रखा है कि ये 80 के क्रॉस करे। क्यों? क्योंकि इसमें जो तेजी है ना, अच्छी वाली तेजी, ये वाली की तेजी की बात कर रहा हूँ, ये वाली तेजी इसके ऊपर बनेगी, ठीक है। एक छोटा सा वहां पर रिस्क रहेगा दो चार रुपए के आसपास का, वो रिस्क लिया जाएगा और फिर उसके बाद जब ये शेयर भागेगा, ठीक है ना, तो एक एक करके टारगेट बनाता हुआ नजर आएगा जो कि एक सौ तेईस रुपए का है। फिर एक सौ तेईस के बाद ये शेयर यहाँ तक भी जाता हुआ दिखाई दे सकता है। तो अच्छी खासी अपसाइड यहाँ पर दिखाई देती है। अभी थोड़ा बहुत कंसोलिडेशन है क्योंकि चीजें भागती है, कंसोलिडेट होती है, फिर भागती है, फिर कंसोलिडेट होती है और बहुत सारी चीजें देखी जाती है, ठीक है। कंपनी के आने वाले क्वार्टर के नंबर भी हमें देखने हैं। जब वो सब चीज मिलके जब एक चीज एक काम करती हुई नजर आएगी तो हमें पता चलेगा कि एग्जैक्ट शेयर यहाँ पर कहाँ चल रहा है। बट स्टिल बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, है ना। आपको चीज़ों को ध्यान से रखना है, इस शेयर की तरफ नजरें बना के रखनी है। जब आपको दिखाई दे कि यहाँ पर वर्थ it है लेना, तो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की मेहनत करके यहाँ पर आप देख सकते हैं। स्टिल अभी भी अगर हम यहाँ पर देखें तो यहाँ पर कुछ नेगेटिविटी की अगर मैं बात करूँ तो मुझे ज़्यादा गिरावट दिखाई देती नहीं है, ठीक है। सिक्सटी टू रुपीज़ के आसपास का एक स्टॉप लॉस यहाँ पर बनता हुआ दिखाई दे रहा है। मीन्स क्या है, एक छोटी सी रिस्क है सात आठ रुपए की, और ऊपर की अपसाइड की बात करें तो यहाँ तक जाता हुआ दिखाई दे रहा है और यहाँ से निकला तो और ऊपर। बट स्टिल वीडियो अच्छी लगे लाइक COMMENT SHARE, चैनल को SUBSCRIBE करिएगा।
खुद की मेहनत करिएगा। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, ड्यू डिलीजेंस खुद की करनी है। इन नंबरों को नोट करना है, साथ में काम करना है और साथ में काम करके देखना है। So thank you so much, God bless.